Hello everyone, group and ring में आपके पास थर्ड यूनिट चल रही थी। ओके, थर्ड यूनिट में आपका सिक्स चैप्टर चल रहा था, जो कि आज हमारा थर्ड यूनिट का लास्ट लेक्चर होने वाला है ये, ठीक है। तो इसमें हमारे पास कुछ डेफिनेशन बची हुई, कुछ एग्जाम्पल बचे जो आपके छोटे क्वेश्चन बनाने में आपकी मदद करेंगे। ओके, nilpotent ideal, nilpotent, देखो ये जो वर्ड है नीलपोटेंट, आप ये वर्ड पहले भी सुन चुके हो, पढ़ चुके हो, बट अब याद नहीं हमें। तो देखिए क्या है नीलपोटेंट में, आप पहले मैं नीलपोटेंट का बता देती हूँ। नीलपोटेंट हमने मैट्रिक्स पढ़ी थी। अगर किसी भी मैट्रिक्स की पावर, कोई भी power n equals to zero दे दे, तो हम क्या कह सकते थे उसको कि वो आपके पास नीलपोटेंट मैट्रिक्स थी। मतलब ए की power n is equal to अगर क्या दिखा दे ज़ीरो, तो आपके पास क्या है नीलपोटेंट मैट्रिक्स। तो देखिए हमने कुछ नया नहीं सीखा, हमने पुराने को ही मॉडिफाई किया। तो अगर एक एलिमेंट नीलपोटेंट होगा आपका, तो देन क्या सक, कह सकते हो कि power n equals to zero और आपका एन जो है वो पॉजिटिव पावर होगी, ठीक है। अब आता है नीलपोटेंट ideal. तो नीलपोटेंट ideal वो होगा, एस आपके पास कोई भी ideal है रिंग आर का, S is said to be nilpotent, S को आप नीलपोटेंट कहोगे कि सम पॉजिटिव इंटीजर एन, आपके पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर क्या मिले, एन मिले, और एस की पावर एन किससे जनरेट हो, ज़ीरो। मतलब ये जो सेट हो ये जनरेटेड बाय किससे होगा, इस ज़ीरो से जनरेटेड हो, तो देन हम क्या कहेंगे कि एस ओ आपके है वो आपका ideal बनता है। कैसा ideal, nilpotent ideal बनता है, ठीक है। तो नीलपोटेंट का मतलब क्या है, नीलपोटेंट हमने यहाँ पे सेट को नीलपोटेंट दिखाया है। ओके, एलिमेंट को होता तो ए की power n equals to zero, और हम नीलपोटेंट मैट्रिक्स पढ़ चुके हैं जो कि क्या है, ए की power n equals to zero देती है, ठीक है। ऐसे ही हमने एस की पावर एन इक्वल्स टू क्या दिखा दिया कि भाई जनरेटेड बाय किससे है, जीरो से। ओके, अब आपका आता है nil, nil ideal. तो nil ideal क्या होगा, nil ideal एस आपके पास कोई ideal है रिंग आर का, is said to be nil if each element of S is क्या हो, नीलपोटेंट। एस ideal है आर का, ideal का मतलब समझते हो, ठीक है। अगर एस का प्रत्येक एलिमेंट अगर आपने क्या दिखा दिया नीलपोटेंट, प्रत्येक एलिमेंट दैट मीन्स ए की power n equals to zero दिखा दिया आपने, तो हम कहेंगे कि वो नील जो है ideal जो बनता है वो कैसा बनता है, nil ideal बनता है, ठीक है। इदमोटेंट, इम्पोर्टेंट का मतलब क्या लेते हो कि अगर कोई रिंग दे रखी है, अगर A square is equal to क्या करें हम ए, तो वो क्या बन जाएगी, इम्पोर्टेंट रिंग बन जाएगी, ठीक है। ओके, अब क्या कहते हैं, रिंग आर है, आर आपने कोई रिंग ली विद यूनिटी, तो जीरो और वन जो है इससे क्या है, इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स है। ओके, तो देखिए इस पर कुछ एग्जाम्पल्स है जो आपके छोटे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, वैसे पूछ सकते हैं। लेट आर भी कोई भी आपके पास रिंग है of two by two matrices over integer, integer के सेट्स के ऊपर आपने आर कोई रिंग डिफाइन किया और आर में क्या आ रहा है, मैट्रिक्स आ रही है। कैसी मैट्रिक्स आ रही है, टू बाई टू ऑर्डर की आ रही है। तो हमने उसका एस कोई भी क्या ले लिया, एक ideal लिया, ठीक है। एस ideal लिया, सॉरी एस कोई सबसेट लिया उसका टू बाई टू का, ठीक है, जिसमें हमारे पास फर्स्ट कॉलम की एंट्री फिलअप थी और सेकंड कॉलम की एंट्री जो थी हमारे पास क्या है, ज़ीरो।
ए और बी इंटीजर से बिलोंग करता है क्योंकि इसने स्टार्टिंग में ही बोल दिया कि आप आर जो रिंग ले रहे हो ना वो किस पे डिफाइंड कर रहे हो गाइस, वो इंटीजर पे कर रहे हो। तो then हमें क्या दिखाना है कि एस जो है वो लेफ्ट ideal बने but not right, right ideal. Left ideal, आप लेफ्ट ideal की डेफिनेशन ध्यान है कि ए और बी आप दो इसके मेंबर लो, तो फर्स्ट कंडीशन में ए माइनस का बी बिलोंग्स करे किससे, एस से, और सेकंड कंडीशन में आर ए बिलोंग करे किससे, एस से। फॉर ऑल आपका जो ए है वो तो किससे जाए, एस से आए, और आर जो है वो किससे आए, कैपिटल आर। आर क्या थी, आर आपके पास रिंग थी, ठीक है ना, आर हमारे पास क्या थी, रिंग थी, एस उसका क्या था, कोई सबसेट था, तो ये क्या थी, लेफ्ट ideal. ओके, अगर ये राइट ideal A R belong करे किससे, एस से, तो ये किसका सिंबल है आपका, ये राइट ideal का है। ओके, तो देखिए अब करें कि ये जो मैट्रिक्स है ये आपकी लेफ्ट ideal तो बने बट क्या ना बने, राइट ideal ना बने। ओके, अब हमने एस जो सबसेट माना है आर का, हम उस एस सेट में जिस टाइप के एलिमेंट माने हैं तो वही उसी टाइप के एलिमेंट मान के चलेंगे। मतलब ये जो, अ, सेकंड कॉलम की जो एंट्रीज है ना वो आपको क्या ही लेनी पड़ेगी, जीरो जीरो ही लेनी पड़ेगी। ओके, तो ए हमने ले लिया ए बी जीरो जीरो और बी ले लिया सी डी, ये ले लिया। Okay, B two element of किसके हैं, एस के। तो अगर मैं ए माइनस बी करूँ, सेम ऑर्डर का है तो ए माइनस बी कर सकते हैं। इसमें ए माइनस बी में क्या करते हो आप, कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को क्या कर देते हो, सब्ट्रैक्ट कर देते हो। ओके, तो ए माइनस का बी इक्वल्स टू आपके पास क्या हो जाएगा, ए माइनस का सी, ये एलिमेंट घट जाएंगे, कोरस्पॉन्डिंग एंट्रीज जो है बी में से सी डी हो जाएगा। अब देखिए आपको ये देखने क्या ये जो मैट्रिक्स है ये एस के टाइप की थी, डेफिनेटली है एस के टाइप की। कैसे है, एस में भी आपके पास क्या था, सेकंड कॉलम के सभी एंट्रीज जीरो थी, एंड ए माइनस बी में भी आपके पास सेकंड कॉलम की सभी जो एंट्रीज थी वो क्या थी, ज़ीरो थी। ओके, अगर आप ए बी सी डी जो थे वो इंटीजर्स ले रहे तो डेफिनेटली उनका जो डिफरेंस है वो भी एक क्या रहेगा, इंटीजर रहेगा। तो then हम क्या कह सकते हैं कि अगर हमने एस के दो एलिमेंट उठाए तो उनका डिफरेंस जो है वो किस में जा रहा है, एस में। और आप इस कंडीशन को क्या बोलते हो कि एस आपके पास क्या सब ग्रुप बन रहा है अंडर एडिशन के। ओके, अब आपको क्या दिखाना है, लेफ्ट ideal दिखाना है। लेफ्ट ideal के लिए हमें आर का एक मेंबर चाहिए, तो आर का जो मेंबर है वो हमने सी मान लिया, आर का मेंबर हमने सी मान लिया, और सी जो थी उस मैट्रिक्स की सभी एंट्रीज जो थी हमने नॉन जीरो रख ली, आर्बिट्रेरी लिया। अब आर ए मतलब आर ए अगर लेफ्ट दिखाना है तो आर को लेफ्ट रखते हो, ये मेंबर किसका है, ये आपके पास आर का मेंबर है, और ए किसका मेंबर है, ये आपका एस का मेंबर है। ठीक है, तो इन दोनों का आर का और ए आर का लेफ्ट प्रोडक्ट विद किसके साथ, ए के साथ। अगर आपका एस में चला जाता है तो then we can say that it is a left ideal. Okay, तो आपने गाइस सी लिया, हम्म, सी लिया और ए लिया।
प्रोडक्ट किया तो प्रोडक्ट किया तो देखिए वापस ये जो प्रोडक्ट है वो आपके पास फिर सी के एस की फॉर्म का आ रहा है, मतलब इधर कुछ भी एलिमेंट आए don't worry, क्योंकि ये सब कुछ कर रहे हो आप इंटीजर्स पे कर रहे हो, तो sum of integer also integer, product of integer is also integer and difference करते हैं तो भी इंटीजर। तो ये जो भी कुछ लोगे, कोई भी सिंबल लगाओगे डिवाइड को छोड़ के, तो तीनों में ये क्या ही देगा, इंटीजर ही देगा, ठीक है। तो हमारे पास सेकंड कॉलम जो है वो क्या आपके पास जीरो बिलोंग करता है किससे, एस से। ओके, अब देखिए इसका रेफरेंस दे दिया, तो आपके पास कहने का मतलब आर सी ए बिलोंग कर रहा है किससे, एस से। तो इसने ये वाली जो कंडीशन मैंने अभी भी बताई थी आपके पास, ये दोनों कंडीशंस को क्या कर दिया, होल्ड कर दिया। होल्ड कर दिया तो then आप क्या कह सकते हो कि ये आपके पास क्या बन गया, लेफ्ट ideal. लेकिन इसने एक बात और बोली कि ये that is not right ideal but left ideal, ठीक है। तो हमने क्या लिया, एस का कोई मेंबर ले लिया। अब एस का मेंबर ले रहे हो, आपको डेफिनेटली पता है एस में जो है ना वो आपके पास सेकंड कॉलम क्या बन रहा है, जीरो बन रहा है। तो सेकंड कॉलम अगर आपका जीरो बन रहा है तो हमने इसकी एंट्रीज वन वन ले ली, क्योंकि ये भी आपके पास क्या है, ये भी आपके पास इंटीजर्स ही है, और ये हमने आर का एलिमेंट ले लिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये आर का एलिमेंट ले रहे हो, हमने दिखाया ए आर लिया, ए आर, तो ए आर लिया तो देखिए ये ए, ए एस का एलिमेंट है, आ, ये आपका आर का, क्योंकि राइट दिखाना था, तो इन दोनों का प्रोडक्ट पूरे सभी एंट्रीज को फिलअप कर दिया। मतलब कोई भी एंट्रीज जैसे एस में जाने वाला जो एलिमेंट था वो क्या था, वो अपना सेकंड कॉलम क्या रख रहा था, ज़ीरो रख रहा था, ठीक है, ज़ीरो रख रहा था। तो then लेकिन इसमें क्या है, ऑल एंट्रीज क्या हो रही थी आपकी, सभी नॉन ज़ीरो है, तो not belongs to किससे, एस से। तो then आप क्या कह सकते हो कि ये आपके पास क्या नहीं है, राइट ideal नहीं आप देख पा रहे हो, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट था आर का ए के साथ, और ये जो है ये आपके पास किसमें नहीं जा रहा, एस में नहीं जा रहा, ठीक है ना। तो देखिए हो गया ना, ज़रूरी नहीं है मैट्रिक्स फॉर्म में ही आपका बने ही और ना बने। ओके, तो नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपके पास illustrate with exam help of the example A is right ideal and B is left ideal, कि ए आपके पास राइट ideal है एंड then B जो है वो आपके पास क्या लेफ्ट ideal. तो आपको गाइस क्या देखना है कि दोनों का इंटरसेक्शन जो है वो आपको ये देखना है कि वो लेफ्ट और राइट बनता है या नहीं। तो ये कह रहा है कि आपको ये शो एग्जाम्पल ऐसा उठाना है कि लेफ्ट ए तो लेफ्ट ideal बने, बी राइट ideal बने, लेकिन उन दोनों का जो इंटरसेक्शन है वो कुछ भी ना बने, ना तो लेफ्ट बने और ना ही राइट बने। ओके, तो सबसे इस टाइप के जो क्वेश्चन है उसके लिए सबसे इजी जो है एग्जाम्पल हमारे मैट्रिक्स फॉर्म के बनते हैं। ओके, आर हमने टू बाई टू मैट्रिक्स ले ली, ओवर रियल नंबर्स पे ले लिया। ओके, अभी पीछे वाला जो एग्जाम्पल था वो हमने इंटीजर्स पे लिया था, लेकिन ये हम किस पे ले लेंगे, रियल नंबर पे ले लेंगे। तो ए देखिए हमने कहा कि टू बाई टू ले लिया, लेकिन कैसे भी आप इसको डिफाइन कर सकते हो। ए हमने एंट्री लिया, ए में आर वन तो पूरा फिलअप कर दिया, मतलब row one, and R two जो था उसमें जीरो एंट्रीज ले ली, और ए और बी यहाँ से क्या बिलोंग करता है, रियल्स करते हैं। तो ए को आपको क्या दिखाना है, राइट ideal दिखाना है। तो राइट ideal दिखाना है तो that means हम इसके वही प्रोसेस करेंगे, दो एलिमेंट उठाएँगे, डिफरेंस उठाएँगे। तो ए वन और ए टू दो एलिमेंट ले लिया, ए वन में हमने ए वन बी वन ले लिए और इसमें ए टू बी टू, और सेकेंड रो जो थी दोनों की क्या थी, जीरो थी। तो ए वन माइनस का ए टू, ओके किया। आपके पास देखिए वापस किसकी फॉर्म है, ये एस की फॉर्म है, है ना, एस की फॉर्म। तो then देखिए आपके पास एस की फॉर्म है, गोज टू किस में, ए में जा रही है, और ए ये रियल नंबर थे, A one B one, A two B two, A और बी सभी रियल नंबर थे, तो इनका डिफरेंस करोगे वो भी किसमें जाएगा, रियल, वो भी क्या रहेगा, रियल रहेगा। ओके, तो देयरफॉर ये आपका ए में जा रहा है, तो then कह सकते हैं कि ए जो है वो हमारा सब ग्रुप बन रहा है अंडर एडिशन के। ओके, सी हमने क्या ले लिया, इसका कोई भी मेंबर ले लिया। तो सी अगर मैं कोई मेंबर लेती हूँ, मुझे राइट दिखाना था, आर का मेंबर है ये, तो एस के एलिमेंट के साथ राइट प्रोडक्ट किया आर के एलिमेंट का, तो आर के एलिमेंट का राइट प्रोडक्ट किया, तो then ये भी गाइज इसी फॉर्म का मिला। इसी फॉर्म का कैसे मिला कि आपके पास सेकंड जो रो थी वो जीरो बन रही थी, बिलोंग्स टू किससे, ए से। ओके, तो अब देखिए आपके पास इसने राइट ideal की कंडीशन को होल्ड करा दिया। ओके, अभी हमने थोड़ी देर पहले इस टाइप का अभी आपको दिखाना है कि लेफ्ट ideal बने, तो बी हमने इस टाइप का सेट पीछे वाले एग्जाम्पल में लिया था, तो ये वाला सेट ले लिया हमने, वहाँ पे दिखा चुके हैं, लेकिन आपको यहाँ पे दिखाना है क्योंकि इसने तो रेफरेंस दे दिया कि फ़र्स्ट एग्जाम्पल में हम इसको डील कर चुके हैं, लेकिन आपको ये दिखाना होगा। ओके, तो बी लिया इस टाइप का जिसमें सेकंड कॉलम क्या है, जीरो और फर्स्ट कॉलम फिलअप है, ये आपने लेफ्ट ideal दिखाया था। ओके, अब हम इन दोनों का क्या लेते हैं, इंटरसेक्शन लेते हैं, और इंटरसेक्शन को किससे डिनोट कर दिया, आई से डिनोट कर दिया। ए का और बी का इंटरसेक्शन हमने कहा इस किससे डिनोट कर दिया, आई से डिनोट कर दिया। अब आप ये देखिए, ये आपके पास ए है, ठीक है, ए आपके पास क्या था, ए आपके पास क्या है, ए बी जीरो जीरो है। ओके, और बी आपके पास क्या है, ए बी और जीरो जीरो है। तो आप देखिए ए इंटरसेक्शन बी जो है वो आपका किस फॉर्म का बनेगा, ए इंटरसेक्शन बी, यही तो एंट्री कॉमन है, तो ए जीरो जीरो और जीरो, तो आपके पास ए जो है वो इस फॉर्म का बन जाएगा। ठीक है, तो हमने आई जो था वो इसका इंटरसेक्शन लिया। अब देखिए हमने क्या किया है कि आई जो है वो भी टू बाई टू मैट्रिक्स का बनेगा, और किस फॉर्म का, अभी अभी दिखाया था हमने कि इसका सिर्फ फर्स्ट एलिमेंट जो है ए वन वन एलिमेंट वो फिलअप होगा और बाकी सारे क्या आ रहे हैं, जीरो आ रहे हैं, वेयर ए जो है वो रियल है।
अब आपने हमें ये दिखाना था कि आई जो है ना तो लेफ़्ट ideal बने और ना ही क्या बने राइट ideal. तो इसके लिए हमें क्या प्रूव करना पड़ेगा, इसके लिए हमें आर का एलिमेंट उठाना पड़ेगा और आर का एलिमेंट उठा लिया और उसको आई के एलिमेंट के साथ लेफ़्ट और राइट प्रोडक्ट अगर हमारा किसमें चला जाता है, आई में चला जाता है, तो आप क्या कह पाते हो कि ये हमारे पास क्या बन जाएगा, लेफ़्ट और राइट ideal. तो देखिए करते हैं, ठीक है। अब एलिमेंट आर वन, देखिए हमने यहाँ पे क्या नहीं किया गाइस, हमने यहाँ पे सब ग्रुप वाली जो अंडर एडिशन है वो कंडीशन को होल्ड नहीं कराया, क्योंकि वो तो आपके पास डेफिनेटली अगर आप इसके दो एलिमेंट लेते हो भाई इसी टाइप के तो एलिमेंट लो कि डिफरेंस लोगे वो भी इस टाइप का, तो हमने वो नहीं दिखाया क्योंकि दो बार हम दिखा चुके तो इतना तो अंडरस्टैंडिंग हो जाता है ये चीज़, ठीक है। हमें सिर्फ प्रोडक्ट दिखाना है। तो आर वन हमने आर की एंट्री एलिमेंट लिया जिसमें सभी एंट्रीज हमने नॉन ज़ीरो रखी और ये हमारा I one है, ओके। हमने I one का कोई एलिमेंट ले लिया, ओके। इन दोनों का हमने आर वन का इसके साथ राइट प्रोडक्ट रखा, तो आर वन का राइट प्रोडक्ट रखा, इसमें आपके पास रो वन की एंट्री फिलअप होगी, रो टू की एंट्री क्या है जीरो, तो that means आपके पास ये किसमें नहीं जाता, आई में नहीं जाता, क्योंकि आई में जो क्या था, आई में तो सिर्फ आपका एक ही एलिमेंट है, बाकी दोनों तो क्या है जीरो जीरो है, तो ये तो इसमें नहीं आ रहा, ओके। तो हम क्या कह सकते हैं गाइज कि आई जो है वो हमारे पास क्या नहीं बन रहा, not right ideal, ठीक है। अब हम लेफ्ट ideal के लिए इसका क्या करेंगे, लेफ्ट प्रोडक्ट करेंगे। तो लेफ्ट प्रोडक्ट किया, लेफ्ट प्रोडक्ट किया तो आपका पहला जो कॉलम है वो फिलअप हो गया और सेकंड कॉलम जीरो जीरो है, ये अब भी आई में नहीं जा रहा। क्यों नहीं आ जा रहा, क्योंकि आई में तो सिर्फ एक एंट्री जो थी वही आपके पास नॉन जीरो थी, बाकी सब तो जीरो थी। तो आपने क्या देखा कि ए और बी दोनों, ए तो आपका लेफ्ट ideal, ए तो आपका राइट ideal था, बी आपका लेफ्ट था, लेकिन उनका जो इंटरसेक्शन है वो आपका कुछ भी नहीं बन रहा, ठीक है। ये नेक्स्ट एग्जाम्पल है, ये भी आपके पास इसी टाइप का है, ठीक है। देखिए आगे कि show that, show by an example that union of two ideal of a ring need not be an ideal of the ring. कि हमें एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करना है कि दो ideal बनते हो बट उनका जो यूनियन है वो ज़रूरी नहीं है कि वो भी आपके पास क्या बने, ideal बने। ओके, सेट ऑफ इंटीजर ले लिया हमने जो रिंग का काम कर रहा है, जेड हमने क्या बता दिया भाई रिंग है under addition and multiplication. Okay, S हमने उसके दो, एस और टी हमने दो उसके ideal मान लिए, ठीक है। एस ideal ले लिया जो जनरेटेड बाय किससे है, टू से, और टी जनरेटेड ideal ले लिया हमने जो जनरेटेड बाय किससे है, थ्री से। तो ये जनरेटेड बाय टू है तो that means ये मल्टीपल ऑफ क्या रखेगा, टू, एंड ये जनरेटेड बाय थ्री है तो that means ये मल्टीपल ऑफ थ्री रखेगा। ओके, अब ये दोनों ही हमके क्या है, ideals हैं, ठीक है। चाहे बेशक से आप इसकी होल्ड करा के देख लीजिएगा, लेकिन दोनों ही क्या है, ideal है आपके पास, क्योंकि ये जनरेटर रख रहे हैं तो ideal तो होंगे ही, क्योंकि जनरेटर आइडियली तो हमने कितनी कंडीशंस थ्योरम्स पढ़ी है उसी के अकॉर्डिंग तो मिल रहा है आपको ये, तो दोनों ideal है। अब कंडीशन क्या थी कि उन दोनों का यूनियन है उसके बारे में डिस्कस करना आपको। तो इन दोनों का यूनियन लिया, तो यूनियन में क्या लेते हो, कॉमन एलिमेंट को एक बार और दोनों के बचे कुछ सारे ले लेते हो। तो यहाँ पे आपके पास हो गया माइनस का सिक्स माइनस का फोर इस टाइप से लिया। ओके, अब देखिए हमने इसके दो एलिमेंट उठाए, थ्री और टू ले लिया, थ्री और टू ले लिया, कुछ भी ले लो, अलग अलग ले लो, टू और थ्री, लेकिन लेंगे इसी टाइप के। ये नहीं लेना कि आपने सिक्स और फोर ले लिया, सिक्स और फोर लोगे उनका डिफरेंस करोगे टू आएगा, वो तो मिल जाएगा। लेकिन हमें तो यहाँ पे इसने खुद ही बोला कि नोट, नोट, नोट के लिए ले रहा है, तो नोट के लिए हमें ज़बरदस्ती हमें ऐसा ना ऐसा कोई नेगेटिव एलिमेंट ढूंढना पड़ेगा कि वो उसके रिजल्ट को नेगेटिव बनाए, ठीक है। तो हमने ज़बरदस्ती क्या ढूंढ डाला, टू और थ्री लेना है, ठीक है। अगर आप ये कहें कि फोर और सिक्स पे तो होल्ड हो रहा है, टू और फोर लोगे तो भी होल्ड होगा, क्योंकि अगर सारे इवन ले लिए तो इसके अकॉर्डिंग टू का मल्टीपल के अकॉर्डिंग होल्ड हो जाएंगे। अगर आपने थ्री का मल्टीपल ले लिया तो क्योंकि वो भी ideal था, तो हमें ऐसे नहीं उठाना, हमें दोनों का एक एलिमेंट उठाना। तो दोनों का डिफरेंस करोगे वन आएगा, क्या वन जाता है आपका इंटर यूनियन में? नहीं जा रहा, तो नहीं जाता तो आप कैसे कह सकते हो कि ये आपके पास इसका सब ग्रुप बनता है, अंडर एडिशन नहीं बन रहा। तो अगर इसने एक भी कंडीशन को होल्ड नहीं कराया तो हम कह सकते हैं कि ये आपके पास क्या नहीं बनेगा, ideal नहीं बनेगा। ओके, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास find the principal ideal. Principal ideal आपको फाइंड आउट करना है जो जनरेटेड बाय किससे होगा, इस थ्री से हो है। In the ring of integer, in the ring of integer, integer के ऊपर आपके इंटीजर के ऊपर आपने कोई रिंग ले रखी है और कहता है कि प्रिंसिपल ideal लेना उसका। प्रिंसिपल ideal क्या होता है कि उसका रिंग का ऐसा ideal जो अपना क्या रखे, जनरेटर रखे, और जनरेटर रखता है वो प्रिंसिपल ideal कहलाता है। तो वो प्रिंसिपल ideal और किससे, जो थ्री से, तो डेफिनेटली आप क्या लोगे कि अगर इंटीजर में अभी भी तो दिखाया है हमने टी को कि टी जो है आपके पास टी हमने यहाँ पे थ्री का मल्टीपल ही तो लिया था, वो भी क्या था, एक रिंग था, तो इसने सिर्फ एक एग्जाम्पल मानना है। तो आपको ये डेफिनेशन ध्यान रखनी है कि प्रिंसिपल ideal क्या होता है कि जो अपने एक जनरेटर रखे, तो इसको भी यही चाहिए कि जो तीन से जनरेट करता हूँ, तो आर हमने रिंग ले लिया, ठीक है, commutative ring with unity element, okay. तो दस इसका जनरेटर क्या ले सकते हो, मल्टीपल ऑफ थ्री ले सकते हो, तो ये इसका क्या बन गया, जनरेटर बन गया। कोई नहीं, अगर दो का पूछता है तो दो का ऊपर वाला देख लीजिए, चार का पूछता है तो चार वाला, ऐसे चार का मल्टीपल हो जाएगा। ऐसे किसी भी का भी लेता है तो जनरेटर को जब आप खोलते हो तो मल्टीपल ऑफ this element ही तो आता है आपके पास, और ये सारे किसके एलिमेंट्स हैं, ये जेड के, तो आप कह सकते हो कि ये इसका क्या है, प्रिंसिपल ideal है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, prove that set of integer is a sub ring of a rational number but not an ideal.
Of the ring of rational number. क्या कह रहा है कि set of integer, set of integer is a subring of ring of rational number. आपके पास रैशनल नंबर पे कोई भी क्या थी, रिंग थी, और रैशनल नंबर के ऊपर रिंग थी और हमने उसका कोई सब रिंग मानी और सब रिंग क्या ले ली, इंटीजर का सेट लिया। ठीक है, कह रहा है कि रैशनल नंबर के लिए इंटीजर का सेट आपके पास सब रिंग का काम कर सकता है, करेगा, कर सकता नहीं करेगा। नहीं आई बात समझ में कि रैशनल नंबर का अगर आप रिंग उठाते हो तो उसके लिए इंटीजर का जो सेट है वो सब रिंग का काम करेगा, बट कह रहा है कि not an ideal, ये ideal का काम नहीं करेगा। ठीक है, किसके लिए, रैशनल नंबर के रिंग के लिए ideal का काम नहीं करेगा, क्योंकि रिंग में आप क्या लेते हो, सब रिंग में आप लेते हो कि दो एलिमेंट उठा लिए और उनका डिफरेंस और प्रोडक्ट किसमें जाए, एस में। तो सब रिंग तो है बोल रहा है, क्योंकि यहाँ पे सब रिंग दिखाने के लिए हमें सिर्फ एस के एलिमेंट तक ही सीमित रहना पड़ता है, लेकिन ideal दिखाने के लिए आपको लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट भी तो लेना पड़ता है, लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट लेना पड़ता है ना, और ये दोनों किसमें जाए, आपके एस में जाए। और दूसरी मेन जो कंडीशन है, इसमें एक मेंबर आता है आर का, एक आता है एस का, कोई बात नहीं, एस वाला तो एस होल्ड कर लेगा क्योंकि वो तो उसी का एलिमेंट है, लेकिन आर वाले को कैसे होल्ड कर सकता है ये तो हम गारंटी नहीं ले सकते ना, क्योंकि रैशनल नंबर जो है वो सभी सेट्स को कंटेन करता है, भाई आपके नेचुरल नंबर को भी करता है, होल नंबर को भी करता है, इंटीजर्स को भी करता है, करता है ना। तो हम ये तो नहीं कह सकते कि सारे रैशनल नंबर इंटीजर है, नहीं कह सकते। ठीक है, तो मतलब ये इसकी जो बात है उसको समझिए कि कह रहा है कि रैशनल नंबर की रिंग के ऊपर इंटीजर का जो सेट है वो सब रिंग का काम करेगा, डेफिनेटली करेगा। देखिए कर रहा है, क्योंकि सब रिंग में हमें दो ही दो कंडीशन दिखानी होती है, दो मेंबर्स उठाइए और जो कुछ भी होता है वो एस के मेंबर्स का ही होता है और एस में ही होता है, तो अपने आप होल्ड कराएगा वो। अब देखिए ideal के लिए, ideal के लिए आप जेड आपने ideal ले लिया, क्या हुआ आपने क्या ले लिया, हम जेड ideal होता है अभी अभी प्रूव करके आए, लेकिन कहता है कि वो जेड ideal की कौन सी रिंग के ऊपर, क्या पे, क्या पे दिखाना है, तो क्या के लिए हमें नहीं पता, तो ए और बी दो एलिमेंट लिए, ओके, उन दोनों का डिफरेंस है डेफिनेटली किसमें जाएगा, जेड में, ठीक है, तो डेफिनेटली जेड में जाएगा, प्रोडक्ट भी जाएगा, और जेड किसका सबसेट है, क्यू का सबसेट है, तो हमने क्या दिखा दिया कि जेड जो है वो आपकी सबरिंग तो बन रही है, किसकी, क्यू की सबरिंग बन रही है, बन रही है ना क्यू की सबरिंग। अब आप ये देखिए कि हमें इसको ideal दिखाने के लिए हम कहीं नहीं जाएँगे, हम सिर्फ लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट के ऊपर जाएँगे। तो हमने क्या लेना है कि एक एलिमेंट क्या ले लिया, क्यू का ले लिया, जैसे आर ले रहे थे ना आर का, तो ऐसे हमने क्यू का एलिमेंट क्यू ले लिया और ए का एलिमेंट क्या ले लिया, जेड ले लिया, ठीक है। तो Q A and A Q belong करता है किससे, जेड से, ठीक है। ए क्यू और क्यू ए बिलोंग करता है जेड से, ये दिखाना आपको, अगर वो आपके पास क्या बनता हो, ideal बनता हो। अरे लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट के साथ ही तो दिखाना है, ठीक है। अब हम इसको एग्जाम्पल के समेत करेंगे। तो ये देखिए कि हमें ये तो पता है condition does not hold as product of integer and rational number is necessary an integer, कि एक रैशनल नंबर लो और एक इंटीजर लो तो ज़रूरी नहीं है उसका प्रोडक्ट आपके पास क्या बने, रैशनल नंबर ही बने, ठीक है। आपने थ्री ले लिया जेड का और क्या ले लिया टेन बाई थर्टीन, किसका नंबर ले लिया, क्या का टेन बाई थर्टीन ले लिया जो रैशनल नंबर से, ओके। अगर ये ideal बने तो इन दोनों का प्रोडक्ट किसमें जाए, जेड में जाए, लेकिन ये तो कैंसिल आउट नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा तो मतलब नहीं जा रहा किसमें, जेड में। तो आप क्या कह सकते हो कि जेड हमारे पास जो है वो क्या नहीं बना, ideal नहीं बना, ठीक है। नेक्स्ट थ्योरम आपके पास एस लेफ्ट ideal है रिंग are का और एल एस क्या left annihilator of a set पढ़ा था ना आपने, left annihilator of a set, और कैसे डिफाइन कर रखा है ये, आर बिलोंग्स टू किससे, आर से, and such that R A equals to zero, left annihilator मतलब ए के एलिमेंट के साथ इसका लेफ्ट प्रोडक्ट क्या है यहाँ पे ज़ीरो। तो then आपको क्या दिखाना है कि ये जो सेट है ना वो बोथ साइडेड बने, बोथ साइडेड मतलब ideal मतलब ideal बने, बोथ साइडेड ideal मतलब लेफ्ट भी और राइट ideal भी बने, ठीक है। आप यहाँ यह कह सकते हैं कि लेफ्ट एनिहिलेटर है जो है वो आपका क्या बने, ideal बने। तो देखो गाइस हमने क्या कर दिया, first we shall prove that L S ले लिया, एक सब ग्रुप है किसका, आर का, ठीक है, एल एस ले लिया, सब ग्रुप होगा किसका, आर का। ये चीज़ तो हमें दिखानी है, तो सब ग्रुप है। अब दो एलिमेंट लेंगे क्योंकि ideal दिखाने के लिए दो एलिमेंट ले रहे हो और उनका डिफरेंस भी तो उसमें दिखाना है, ठीक है। अब आपने दो एलिमेंट पिक किए, एक्स वन और एक्स टू, किसके लिए, एल एस के लिए। अगर ये दोनों एलिमेंट इसके आ रहे हैं तो इसकी जो कंडीशन है इसको सेटिस्फाई करेंगे ना, करेंगे। तो हमने यहाँ पे आर की बजाय एक्स वन और एक्स टू दो एलिमेंट लिए, तो जहाँ पे हमारे पास आर था वहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। तो X one A equals to zero और X two A equals to आपके पास क्या बन गया, ज़ीरो, फॉर ऑल ए के लिए जो बिलोंग करता है किससे, एस से, और ये किससे थे, आर से थे, ओके। इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो भी आपके पास क्या हो गया, ज़ीरो, ओके। यहाँ से मैंने पीछे से ए कॉमन ले लिया तो x x one minus x two into में A equals to zero for all, for all उसके लिए कि भाई अगर आपके एक्स वन और एक्स टू बिलोंग करते आर से तो then उनका डिफरेंस भी किसमें जाएगा, आर में, और ए तो था ही एस का।
तो देखिए इसने एल एस की कंडीशन होल्ड करा दी, लेफ्ट एनिहिलेटर की, लेफ्ट एनिहिलेटर की कंडीशन होल्ड करा दी, तो that means it belongs to किससे, एल एस से हो गया। तो देखिए आपका एल एस जो है अंडर क्या बनता है, अंडर एडिशन सब ग्रुप बनता है। ओके, अब आपके सिर-, पास सिर्फ एक काम बच गया, क्या कि लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट और दिखाना है आपका। तो we shall show that X belong करता है इससे और एक मेंबर किसका ले लिया, आर का। यही तो लेना है कि एक्स तो एक मेंबर तो आपको जिसको भी दिखाना है, अ, लेफ्ट या राइट आइडियल उस सेट का लेना है, एक आर का, उसका लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट किसमें जाना, उस सेट में जाए, एल एस में जाए, ठीक है। एक्स मैंने लिया एल एस का, एक्स एल एस का लिया, आर किसका लिया, इसका लिया। अब एक्स और आर दोनों ही किसके मेंबर थे, आर के थे, तो एक्स ए किसमें होगा, zero, X A is equal to zero, क्योंकि आपने एक्स किसका मेंबर उठाया है, एल एस का उठाया है, लेफ्ट एनिहिलेटर। तो ये जो कंडीशन है ये किसकी है, लेफ्ट एनिहिलेटर की है। ओके ठीक है। अगर आप लेते हो आर एक्स बिलोंग करता है, क्योंकि ये दोनों एलिमेंट अगर आपके आर के हैं तो इन दोनों का प्रोडक्ट तो आर में जाएगा, क्योंकि आर तो आपकी क्या है, एक रिंग है ना। आपने एक्स एल एस का लिया और लेफ्ट एनिहिलेटर जो था वो किस पे डिफाइन कर रखा था आपने, आर पे, तो भाई इसका जो एलिमेंट है वो आर में भी तो जाएगा, जाएगा। तो अब देखिए इन दोनों का प्रोडक्ट किसमें जा रहा है, आर में जा रहा है, ठीक है। अब ए एलिमेंट किसका था, एस का। आप ये सोच रहे हो ये सब क्यों कर रहे हैं हमें, क्योंकि, अ, मतलब इसका एलिमेंट इसकी फॉर्म का होना चाहिए, फिर उसका आर के साथ जो प्रोडक्ट है वो आपका एल एस में जाना चाहिए। तो हमें तो यहाँ पे एल एस के तो, अ, दो का प्रोडक्ट एलिमेंट आ रहा है, ठीक है। तो एल आर एक्स इंटू में ए उठाया इसके डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, ओके। तो हमने यहाँ पे लिया आर को, अ, बाहर कर दिया ब्रैकेट के साथ, एक्स ए ले लिया। एक्स ए आपके पास क्या था, जीरो, तो ये क्या आ गया, जीरो आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि ये आर का एलिमेंट था, ये एल एस का एलिमेंट था, सॉरी एस का एलिमेंट था, और ये दोनों किसमें जा रहे हैं, इन दोनों का सॉरी प्रोडक्ट जो है वो आपके पास क्या बन रहा है, जीरो बन रहा है। तो that means are x जो है वो क्या होगा, एल एस में नहीं चला जाएगा, है ना, एल एस में चला जाएगा, ठीक है। सेकंड कंडीशन प्रूव करने के लिए राइट वाले के लिए कि आर आपका आर का है, ए आपका एस का है, दोनों का जो प्रोडक्ट है वो किसमें जा रहा है, आपका एस में जा रहा है, ठीक है, क्योंकि एस आपके पास क्या था, ideal था। एक्स आपने एक एलिमेंट उठाया इसका, तो देखिए जब आप इसका कोई एलिमेंट उठा रहे हो तो ये इसकी कंडीशन को भी तो सेटिस्फाई करके आएगा। ये कह रहा है कि ए के एलिमेंट, एस के एलिमेंट के साथ आर के एलिमेंट का लेफ्ट प्रोडक्ट जो है वो क्या दे रहा है, जीरो दे रहा है, ठीक है। तो R S A, R S ऊपर के हिसाब से क्या है, इसका एलिमेंट है, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट अगर जीरो देता है तो इसका मतलब क्या है कि एक्स are किसके बराबर में चला जाएगा, एल एस में चला जाएगा, ठीक है। तो हमने लिया एक्स इंटू में इसको, एक आप किसका एलिमेंट उठा रहे हो, आर का, अगर ये एलिमेंट इसमें जाता है तो then इसका प्रोडक्ट इसके साथ क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, ठीक है। हमने उठाया एक्स are को एक ब्रैकेट में ले लिया इंटू में ए इक्वल्स टू ज़ीरो, तो देखिए ये जीरो जा रहा है तो जीरो जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि आपके पास X R belongs to L S. तो हमने क्या दिखा दिया, लेफ्ट एनिहिलेटर में से दो एलिमेंट उठाए, उसका आर के साथ लेफ्ट और राइट प्रोडक्ट जो है वो दोनों किसमें जा रहे हैं, एल एस में जा रहे हैं। तो एल एस में जा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि वो लेफ्ट आइडियल भी बनता है और राइट आइडियल भी, तो बोथ साइडेड ideal बन गया। तो कह सकते हो कि आपका बोथ साइडेड ideal है तो ideal बन गया, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे कह रहे कि इसका मेंबर है तो अगर इसका मेंबर ले रहा है तो वो बेचारा इसकी भी तो कंडीशन सेटिस्फाई करके आएगा। आप तभी तो ले सकते हो कि भाई आप सिंपली थोड़ी हो एस का ले रहे हो तो एक एलिमेंट एस का उठाया, आर का उठाया, इसका लेफ्ट राइट प्रोडक्ट उसमें साथ दिखा दिया, नहीं, क्योंकि आपको ये भी तो बात ध्यान में रख के चलनी है कि ये मेंबर जो है वो बेचारा ए कहाँ से आ रहा है, वो यहाँ से आ रहा है। तो अगर इस सेट से आता है तो वो इसकी भी तो बातें मान के आएगा, इसके भी तो कंडीशंस को फॉलो करेगा। तो सिर्फ आपको जो लग रहा है कि यहाँ पे ये थोड़ा सा क्या खिचड़ी सी पक गई, खिचड़ी नहीं पकी है ये, बिल्कुल समझने की बात है ये कि अगर आप एक मेंबर इसका उठा रहे एक आर का, तो गाइस ये जो मेंबर उठाओगे तो ये इसकी भी तो कंडीशन को, इसको भी तो सेटिस्फाई करके आएगा। हम अलग से थोड़े ना ले सकते, क्योंकि एल एस में तो वही आते हैं जिनका एस ए के एलिमेंट, एस के एलिमेंट के साथ आर के एलिमेंट का लेफ्ट प्रोडक्ट क्या हो, ज़ीरो आता है। तो ये वो वाली भी तो बात होल्ड करके आएगा, ठीक है। तो इसलिए आपको ये बस थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। Okay, thank you, have a nice day.